देखिए, लोजपा रामविलास के राष्ट्रीय अध्यक्ष व जमुई सांसद chirag paswan कल देर शाम अपनी मां के साथ दिल्ली के छतरपुर में शादी समारोह में पहुंचे। देखिए, बड़ी तस्वीर आपको दिखा रहे हैं। देश के राजधानी दिल्ली में chirag paswan अपनी मां के साथ शादी समारोह में पहुंचे और अभी शादी का सीजन चल रहा है, लगन है, तो ऐसे में chirag paswan कई ऐसे शादी में शामिल होते हुए दिखे। हालांकि bihar में भी कई अलग-अलग जगहों पर chirag paswan शादी समारोह में पहुंचे, लेकिन कल देर शाम राजधानी दिल्ली के छतरपुर में chirag paswan शादी समारोह में शामिल हुए और chirag paswan पहुंचे। चारों तरफ जो लोग थे, कई लोग chirag paswan से मुलाकात करने पहुंचे। ऐसे में chirag paswan की मां भी शामिल थी। देखिए, chirag paswan फिलहाल देश के राजधानी दिल्ली में है और लगातार दिल्ली से ही chirag paswan bihar के राजनीति पर नजर बनाए हुए हैं। अब देखिए, अगले साल 2024 के लोकसभा का चुनाव है। ऐसे में जब chirag paswan अब तैयारी शुरू कर रहे हैं, एनडीए के साथ मिलकर chirag paswan चुनाव लड़ रहे हैं और साफ तौर पर chirag paswan कह रहे हैं कि bihar में 40 के 40 लोकसभा सीट एनडीए जीतेगी। हालांकि अब समय आ गया है सीट बंटवारा को लेकर चर्चा हो रहा है, एनडीए में chirag paswan के पार्टी को कितना सीट मिलेगा। लेकिन देखिए, आज 10 दिसंबर है और अब कुछ ही दिन रह गए हैं जब सीट बंटवारा का ऐलान हो जाएगा, क्योंकि देखिए 2024 के आगामी lok sabha chunav में ज्यादा वक्त नहीं है और ऐसे में अब सीट बंटवारा को लेकर चर्चा हो रहा है। लेकिन फिलहाल chirag paswan दिल्ली में है और शादी का समय है तो शादी में शामिल हो रहे हैं, लोगों के बीच में जा रहे हैं, लेकिन चर्चा तो होगी ही, क्योंकि देखिए 2024 के lok sabha chunav में chirag paswan कहा जा रहा है कि तीसरी बार जमुई से ही चुनाव लड़ सकते हैं। लेकिन हाजीपुर सीट को लेकर भी चर्चा हो रहा है कि हाजीपुर सीट पर जब chirag paswan दावा कर रहे हैं तो कहा जा रहा है कि वहां से उनकी मां चुनाव लड़ सकती है। लेकिन देखिए, उनके चाचा केंद्रीय मंत्री पशुपति पारस जो अभी हाजीपुर से सांसद है, वह भी सीट छोड़ने को तैयार नहीं है। तो आगे क्या कुछ होगा, एनडीए में किसके पाले में यह सीट जाएगा, हाजीपुर लोकसभा सीट, यह भी चर्चा का विषय है। लेकिन देखिए, कुल मिलाकर बात यही है कि जब अगले साल 2024 में चुनाव है लोकसभा का और chirag paswan भी एक तरफ तैयारी कर रहे हैं और दूसरी तरफ उनके चाचा भी हाजीपुर लोकसभा सीट जहां से वर्तमान में सांसद है, वह भी कह रहे हैं कि जब तक राजनीति में जिंदा रहेंगे हाजीपुर लोकसभा सीट से चुनाव लड़ेंगे और हाजीपुर के जनता की सेवा करेंगे। फिलहाल एक एक अपडेट हम आपको दे रहे हैं। आप Bihar Ek Soch पर बने रहे। चैनल पर नए हैं तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, फेसबुक पर देख रहे हैं तो पेज को फॉलो कीजिए। बहुत बहुत धन्यवाद।